नमस्कार दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि रिसेंटली german elections कंक्लूड हुए हैं, तो इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं कि german elections का रिजल्ट क्या रहा है, जर्मनी में क्या electoral system का इस्तेमाल किया जाता है, एंड जो करंट बुंडेस्टैग बना है, बेसिकली वहाँ की जो लोकसभा बनी है उसमें सीट कंपोजिशन क्या है, एंड जो ये रिजल्ट आया है उससे इंडिया एंड जर्मनी के रिलेशंस कैसे इम्पैक्ट होंगे। तो शुरू से शुरुआत करते हैं। इस इलेक्शन से पहले जो करंट चांसलर हैं जर्मनी के, एंगेला मर्केल या एंगेला मर्केल हैं, उन्होंने अनाउंस किया था कि वो अब फिर से री इलेक्शन के लिए नहीं खड़ी होंगी। तो ये काफ़ी हिस्टोरिक इलेक्शन हो गया, क्योंकि ये काफ़ी टाइम में पहली बार होगा जब जर्मन वोटर एक नया चांसलर इलेक्ट करने के लिए वोट करने वाले हैं। तो क्योंकि मौका हिस्टोरिक था तो जो रिज़ल्ट है वो भी काफ़ी हिस्टोरिक हुआ है। इस रिज़ल्ट में क्या हुआ है, जर्मनी की जो लेफ्ट ऑफ सेंटर पार्टी है, जिसको लेफ्ट लीनिंग भी कहा जाता है, वैसे लेफ्ट ऑफ सेंटर है, सोशल डेमोक्रेटिक पार्टी, उसको लार्जेस्ट वोट शेयर मिला है इस इलेक्शन में, एंड अब वो एक लीडिंग पोजीशन में पहुंच गई है अगली कोलिशन गवर्नमेंट हेड करने में। वहाँ पे बनने अभी भी वाली है गठबंधन की सरकार, कोलिशन गवर्नमेंट, बट उसको इस बार लीड करने वाली है सोशल डेमोक्रेटिक पार्टी। जो सोशल डेमोक्रेटिक पार्टी है वो जर्मनी की ओल्डेस्ट पार्टी है एंड उसको 25.7% वोट्स मिले हैं। मर्कल की जो पार्टी, जिसको क्रिश्चियन डेमोक्रेटिक यूनियन या क्रिश्चियन सोशल यूनियन भी कहा जाता है, ये कंजर्वेटिव पार्टी है, ये यहाँ वहाँ की राइट ऑफ सेंटर पार्टी है, उसको 24.1% वोट मिले हैं। यह इस पार्टी की हिस्ट्री का सबसे वर्स्ट परफॉर्मेंस है। 2017 के इलेक्शन में इस पार्टी को 30% से ज़्यादा वोट्स मिले थे। इन दो पार्टीज़ के अलावा और इंपॉर्टेंट पार्टीज़ कौन सी हैं? ग्रीन्स पार्टी है, ये क्लाइमेट चेंज से रिलेटेड एक पार्टी है, इसको नियरली 15% वोट्स मिले हैं। एंड प्रो बिजनेस पार्टी है फ्री डेमोक्रेटिक पार्टी, इसको 11.5% वोट्स मिले हैं। तो जो इस इलेक्शन है, इससे पहले जो 2017 का इलेक्शन हुआ था उसमें CDU जो मर्कल की पार्टी है एंड SPD जो अभी करंट नंबर 1 है, इन्होंने मिलके कोलिशन गवर्नमेंट बनाया था। इसको ग्रैंड कोलिशन कहा गया था, बेसिकली महागठबंधन की सरकार कहा गया था, क्योंकि जो CDU and SPD हैं वो जर्मनी की सबसे बड़ी पार्टीज़ हैं। बट इस इलेक्शन के आते आते इससे पहले दोनों पार्टीज़ ने अनाउंस किया कि वो लोग अलग अलग इलेक्शन लड़ेंगे क्योंकि वो दोनों चेंज चाहते हैं, एंड वैसा ही महसूस करा जा रहा था जर्मन जर्मनी के लोगों के द्वारा, इसीलिए दोनों पार्टीज़ ने ये डिसीजन लिया। तो इस बार जो सोशल डेमोक्रेटिक पार्टी है उसको जो हेड कर रहे थे Olaf Scholz, ये Olaf Scholz हैं, ये मर्कल का जो करंट कैबिनेट है उसमें वाइस चांसलर हैं एंड फाइनेंस मिनिस्टर हैं। एंड अगर अब सब कुछ ठीक रहा, नेगोशिएशन ठीक से चले, तो ये जर्मनी के अगले चांसलर बन सकते हैं। तो ये हमने देख लिया कि रिजल्ट क्या आया है। जो सोशल डेमोक्रेटिक पार्टी है, लेफ्ट ऑफ सेंटर जो पार्टी है, वो उसको नंबर 1 पोजीशन मिली है एंड अब वो नेगोशिएशन करके अगली कोलिशन गवर्नमेंट बनाएंगे कुछ मंथ्स में।
चलिए जर्मनी के electoral system को समझने की कोशिश करते हैं। जर्मनी में जो इलेक्शंस होते हैं ना, वो चार साल में एक बार होते हैं।
एंड जो इलेक्शंस होते हैं वो बुंडेस्टाग के लिए होते हैं। बुंडेस्टाग बेसिकली जर्मनी का लोकसभा आप कह सकते हैं। एंड बुंडेस्टाग में मिनिमम 598 सीट्स होती हैं, मतलब इससे ज़्यादा सीट्स हो सकती हैं कुछ कंडीशंस में। जो जर्मनी में वोटिंग होता है वो उसमें डबल वोट होता है। एक वोट होता है कैंडिडेट के लिए वोट करा जाता है, जो उस जो इलेक्टर जिस कंस्टिट्यूंसी में रहता है उसमें जो कैंडिडेट खड़ा है उसको वोट जाता है, एंड दूसरा वोट पार्टी को जाता है। तो जर्मन के जर्मनी के जो electoral system है उसमें डायरेक्ट वोटिंग भी होती है, डायरेक्ट कैंडिडेट को वोट भी किया जाता है, एंड इनडायरेक्ट वोटिंग भी होती है जहाँ पे पार्टी के लिए वोट किया जाता है एंड पार्टी एक लिस्ट तैयार करती है स्टेट लेवल पे एंड पार्टी को जितना परसेंट वोट मिला है उतनी सीट्स बुंडेस्टाग में दे दी जाती है। तो जो जर्मनी का electoral system है उसमें डायरेक्ट वोटिंग भी होती है, इनडायरेक्ट वोटिंग भी होती है। अब ऐसा होता क्यों है? ऐसा इसलिए किया जाता है ताकि जो बुंडेस्टाग है वो रिफ्लेक्ट कर सके किस पार्टी को कितने परसेंट वोट मिला है। सिर्फ डायरेक्ट इलेक्शंस में क्या प्रॉब्लम हो सकती है कि सपोज किसी पार्टी को थर्टी परसेंट वोट मिला है बट वो पार्टी फोर्टी परसेंट सीट जीत गई है, तो जो बुंडेस्टाग हो जाएगा उसमें वोट परसेंटेज से ज़्यादा नंबर ऑफ सीट्स हो जाएंगी। तो ऑब्वियसली जो ये इलेक्टर चाहता है, जिसने वोट किया है वो चाहता है वो ठीक से रिफ्लेक्ट नहीं हो रहा है, पार्टी ए को ज़्यादा सीट्स मिल गई हैं, तो ऐसा सिचुएशन ना हो इसलिए ये सिस्टम यूज़ किया जाता है। अब सपोज फर्स्ट वोट में किसी पार्टी को थर्टी परसेंट वोट मिला है एंड उसे फोर्टी परसेंट सीट्स मिल गई हैं, तो उसको एक एक्स्ट्रा टेन परसेंट सीट्स मिल गई हैं जिसको कहा जाता है ओवरहैंग सीट्स। इन ओवरहैंग सीट्स को एडजस्ट करने के लिए बुंडेस्टाग की नंबर ऑफ सीट्स को बढ़ाया जाता है, तो इसीलिए फाइव नाइन्टी एट से ज़्यादा सीट्स हो जाती हैं। तो कितना बढ़ाया जाता है इन सीट्स को? इन सीट्स को इतना बढ़ाया जाता है ताकि जो सेकंड वोट मिला है उसमें जो पार्टीज को जो वोट परसेंटेज मिला है वो मेंटेन हो सके। इसीलिए जो बुंडेस्टाग है उसमें हमेशा मिनिमम सीट से ज़्यादा सीट्स ही होती हैं। जैसे इस बार जो 2021 का इलेक्शन हुआ है उसमें बुंडेस्टाग में 735 सीट्स हैं। अब ये सिस्टम कॉम्प्लिकेटेड है, चलता भी है, बट क्या ये सिस्टम मल्टीपल पार्टीज के लिए करा जा सकता है? अगर पाँच छः पार्टीज रहती हैं तो ये सिस्टम काफ़ी अच्छे से चल जाएगा, बट जर्मनी में तो तीस चालीस से ज़्यादा ही पार्टीज होंगी ना। तो इस चीज़ को इम्प्लीमेंट करने के लिए एक रूल लाया गया है इस सिस्टम में। इस वो रूल क्या कहता है कि जिस पार्टी को फर्स्ट वोट में कम से कम तीन कंस्टिट्यूएंसीज में विन मिली है या सेकंड वोट में कम से कम फाइव परसेंट वोट मिला है, उसी को आप बुंडेस्टाग में जगह दे सकते हो, उसी को आप बुंडेस्टाग में रिफ्लेक्ट कर सकते हो। इससे जो एक एक्स्ट्रा पार्टीज होती हैं जो कुछ कुछ सीटें जीत जीतती हैं, जो आगे कोलिशन अगर बनेगा, गठबंधन बनेगा, उसको अनस्टेबल बना सकती हैं, वो पार्टीज हटा हट जाती हैं, क्योंकि ये जिसको तीन सीट्स मिली हैं या फाइव परसेंट वोट मिला है उन्हीं पार्टीज को इंक्लूड किया जाता है।
तो इससे ये जो सिस्टम है ये इंश्योर करता है कि जो कोलिशन, कोalition गवर्नमेंट बना है वो स्टेबल रहे। तो देखते हैं कि इस बार के जो इलेक्शन है उसमें कौन-कौन सी पार्टीज जीती हैं। जो हमें, हमने जैसे स्टार्टिंग में डिस्कस किया था, एसपीडी नंबर 1 पार्टी बनी है, Olaf Scholz उसको लीड कर रहे हैं and most probably Olaf Scholz अगले चांसलर होंगे जर्मनी के। एसपीडी ने 206 सीट्स जीती हैं एंड सेकंड वोट में उसको 25.7% वोट मिला है। सेकंड नंबर पे आई है मर्कल की पार्टी क्रिश्चियन डेमोक्रेटिक यूनियन या क्रिश्चियन सोशल यूनियन, ये इसका अभी तक का वर्स्ट परफॉर्मेंस है। थर्ड पोजीशन में ग्रीन्स पार्टी आई है, ये बेसिकली एनवायरनमेंट से रिलेटेड पार्टी है, इसका वोटर भी काफ़ी यंग है एंड ये पार्टी एनवायरनमेंट से रिलेटेड लेजिस्लेशंस की मांग करती है, काफ़ी प्रोग्रेसिव पार्टी है। नेक्स्ट पार्टी जो है वो फ्री डेमोक्रेटिक पार्टी है, ये प्रो बिजनेस पार्टी है। फिफ्थ पोजीशन पे जो आई है वो उस पार्टी का नाम है अल्टरनेटिव फॉर डॉइचलैंड या अल्टरनेटिव फॉर जर्मनी। ये यहाँ की राइट विंग पार्टी है, इसमें काफ़ी एंटी इमिग्रेंट सेंटिमेंट है। 2017 के इलेक्शन में इनफैक्ट ये पार्टी थर्ड नंबर पे आई थी एंड एक मेजर ऑपोजिशन पार्टी थी। एंड फाइनल जो पार्टी सेलेक्ट होके आई है वो वहाँ की कम्युनिस्ट पार्टी आप कह सकते हो, डी लिंक पार्टी करके। यहाँ पे आप देखोगे कि इस पार्टी को सेकंड वोट में 4.9% वोट ही मिला है, बट क्योंकि ये तीन कंस्टिट्यूएंसीज जीत गई थी इसलिए इसको बुंडेस्टाग में जगह मिल गई है। तो ये इस बार का कंपोजिशन है बुंडेस्टाग का, 735 सीट्स हैं, सीट्स इंक्रीज हो गई हैं एंड ये, ये, ये जो पार्टीज हैं, ये छह पार्टीज चाहिए, हाँ छह पार्टीज सेलेक्ट होके आई हैं। अब ये माना जा रहा है कि जो एसपीडी है, ग्रीन्स पार्टी है एंड एफडीपी है, ये कोलिशन बनाएंगी एंड अगली गवर्नमेंट इनकी होगी। ये अभी तक जो डिस्कशंस हुए हैं उससे निकल के आ रहा है। तो जो एसपीडी पार्टी है उसका जो कलर है, पार्टी का कलर रेड है, ग्रीन्स पार्टी का ग्रीन है एंड जो एफडीपी है उसका येलो है। अब आप ये देख सकते हैं कि ट्रैफिक लाइट के कलर्स की तरह है, तो इस कोalition को ट्रैफिक लाइट कोalition भी कहा जा रहा है because of the colours of these parties. तो मोस्ट प्रोबेबली ये पार्टीज कोalition गवर्नमेंट बनाएंगी एंड जो Olaf Scholz हैं, if everything goes well, वो जर्मनी के अलग चांस, अगले चांसलर होंगे। तो अब जर्मनी का हमने इलेक्शन में रिजल्ट क्या हुआ वो देख लिया, electoral system क्या था वो देख लिया एंड करंट कॉम्पोजिशन क्या था वो देख लिया। अब जो ये german elections हैं वो इंडिया को कैसे इम्पैक्ट करने वाले हैं एंड जो अगले चांसलर बनेंगे वो कैसे इंडिया के रिलेशंस को और इम्प्रूव कर सकते हैं, हम उसको डिस्कस करेंगे। देखिए, जो इंडिया और जर्मनी का रिलेशनशिप है over a period of time improve हुआ है। इंडिपेंडेंस से हमारे काफ़ी अच्छे रिलेशनशिप रहे हैं जर्मनी के साथ। इनफैक्ट हमारा जो राउरकेला का जो स्टील प्लांट है वो जर्मनी ने हेल्प किया था सेटअप करने में। आईआईटी मद्रास को सेटअप करने में भी काफ़ी जर्मन कोलैबोरेशन हुआ था।
इसीलिए 2001 में इंडिया और जर्मनी के जो रिलेशनशिप है उसे स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप का दर्जा दे दिया गया। एंड ये strategic partnership over the period of time और स्ट्रेंथन हुई है थ्रू इंटर गवर्नमेंटल कंसल्टेशंस जो कुछ कुछ सालों में होती हैं। जो ये इंटर गवर्नमेंटल कंसल्टेशन होता है ये हेड ऑफ गवर्नमेंट के लेवल पे होता है, माने जर्मनी के केस में उनके चांसलर आते हैं और हमारे केस में हमारे प्राइम मिनिस्टर होते हैं। तो जो ये आप फोटो देख रहे हैं ये फिफ्थ इंटर गवर्नमेंटल कंसल्टेशन की फोटो है जो ट्वेंटी सेवन, 2019 में हुई थी। इसमें जो एंगेला मर्केल हैं वो इंडिया आई थी इंटर गवर्नमेंटल कंसल्टेशन के लिए। इसी के लिए इसीलिए आप देख रहे हैं कि over a period of time India and Germany के रिलेशनशिप इंप्रूव हुए हैं और फ्यूचर में और इम्प्रूव होने वाले हैं, जिस वजह से जो recent german election है वो इंडिया के लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। एंड इंडिया के बहुत सारे फैक्टर्स हैं जिसको देखते हुए हम इस इलेक्शन को देख सकते हैं। अब वो क्या-क्या फैक्टर्स हैं ये देखते हैं। क्यों इलेक्शन इंपॉर्टेंट है इंडिया के लिए? इंडिया का बहुत सारा डायस्पोरा जर्मनी में है एंड एंगेला मर्केल ने खुद माना है कि जो ये डायस्पोरा है ये मेजर कंट्रीब्यूशन करता है जर्मनी के सोशल एंड इकोनॉमिक डेवलपमेंट में। ऐसा क्यों है? इंडिया का जो डायस्पोरा है उसमें बहुत हाई लेवल ऑफ एजुकेशन है, वो बहुत हाई इनकम जॉब्स में है एंड उनका एक स्टेबल माइग्रेशन स्टेटस है। जो इंडियन डायस्पोरा का नंबर है वो over a period of time काफ़ी इंक्रीज हुआ है। इनफैक्ट 2016 में ये नंबर 1 लाख तक पहुंच गया था एंड 2019-2020 में ये नंबर कहा जा रहा है कि 1,75,000 तक है, जिसमें सिर्फ 25,000 इंडियन स्टूडेंट्स जर्मनी के यूनिव-, जर्मन यूनिवर्सिटीज़ में एनरोल्ड हैं एंड ये फ्यूचर में नंबर और बढ़ने वाला है। और क्या-क्या फैक्टर्स हैं? जर्मनी जो है वो यूरोपियन यूनियन में इंडिया का लार्जेस्ट ट्रेडिंग पार्टनर है। 1700 जर्मन कंपनीज जो हैं वो इंडिया में एक्टिव हैं एंड नियरली 7 लाख डायरेक्ट या इनडायरेक्ट जॉब्स प्रोवाइड कर रही हैं। इसी तरह इंडियन बिजनेसेस जर्मनी में एक्टिव होने लगे हैं in the field of pharmaceuticals, information technology and automotive industries. जब फिफ्थ इंटरगवर्नमेंटल कंसल्टेशन में एंगेला मर्केल इंडिया आई थी तो काफ़ी एरियाज ऑफ कोऑपरेशन आइडेंटिफाई कर रहे थे। क्या-क्या वो एरियाज ऑफ कोऑपरेशन थे? Science and technology, sustainable energy, smart cities, artificial intelligence, digital transformation and circular economy. तो ये, ये फैक्टर्स हैं जिनको आइडेंटिफाई करा गया था फॉर फ्यूचर स्कोप। तो इस, इसी तरह जो नए चांसलर बन के आने वाले हैं उनके लिए बहुत सारे एरियाज हैं जो ऑलरेडी आइडेंटिफाइड हैं कोऑपरेशन के लिए, और क्या-क्या फ्यूचर स्कोप हो सकता है नए चांसलर का इंडिया के रिलेशनशिप में, वो हम देखते हैं।
सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट फोकस होने वाला है बायलैटरल ट्रेड का। इंडिया एंड जर्मनी के बायलैटरल ट्रेड को और इम्प्रूव करा जा सकता है। जैसा कि आपको पता है कि इंडिया एक फ्री ट्रेड अग्रीमेंट साइन कर रहा है यूरोपियन यूनियन के साथ। ये काफ़ी टाइम से फ्री ट्रेड अग्रीमेंट का नेगोशिएशन चल रहा है एंड 2013 में ये नेगोशिएशन स्टॉल हो गया था। ये स्टॉल इसलिए हो गया था क्योंकि यूरोपियन यूनियन जो उनके फार्मर्स हैं उनको बहुत सब्सिडीज देता है एंड दोनों का European Union and India agree नहीं कर पा रहे थे इन सब्सिडीज के ऊपर क्योंकि हमारे जो फार्मर्स हैं उनको बहुत डिसएडवांटेज हो जाता। हालांकि जो 2019 में इंटर गवर्नमेंटल कंसल्टेशन में एंगेला मर्केल आए थे, उन्होंने हिंट दिया था कि काफ़ी जल्दी इस चीज़ का सोल्यूशन निकलने वाला है। तो जो अगले चांसलर आने वाले हैं उनके लिए ये सबसे इंपॉर्टेंट हो जाता है कि ये फ्री ट्रेड अग्रीमेंट हो, क्योंकि ये फ्री ट्रेड अग्रीमेंट साइन होने से ट्रेड डील्स में यूरोपियन यूनियन एंड इंडिया को 10.2 बिलियन का इमीडिएट बेनिफिट होने वाला है एंड आगे जब ट्रेड बढ़ेगा तो ये बेनिफिट और इंक्रीज होगा। इंडिया जो है जर्मनी के स्कीम ऑफ थिंग्स में बहुत इंपॉर्टेंट हो गया है इंडो पैसिफिक में। इनफैक्ट जो इंडिया है वो इंडो पैसिफिक रीजन में हर वेस्टर्न कंट्री के लिए इंपॉर्टेंट हो गया है, क्योंकि इंडिया को देखा जा रहा है as a means to counter China का हेजेमनी इन that region. जो इंडो पैसिफिक एरिया है उसमें काफ़ी ट्रेड होता है, इसीलिए ये रीजन बहुत इंपॉर्टेंट है एंड इसीलिए अब इंडिया जर्मनी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो गया है। तो क्या-क्या एरियाज ऑफ कोऑपरेशन है इस स्ट्रेटेजी में, जो जर्मनी की स्ट्रेटेजी है? इंटरनेशनल सिक्योरिटी एक फैक्टर है, क्लाइमेट चेंज को टैकल करना एक फैक्टर है, मल्टीलैटरलिज्म एक एरिया ऑफ कोऑपरेशन है and promoting rule of law and human rights एक एरिया ऑफ कोऑपरेशन हो गया है फॉर इंडो पैसिफिक रीजन। और क्या-क्या एरियाज ऑफ कोऑपरेशन हो सकते हैं? जो इंडिया है वो डिफेंस इक्विपमेंट का बहुत बड़ा इंपोर्टर है। हालांकि अब हम बहुत बड़े एक्सपोर्टर भी बनने जा रहे हैं, बट हम बहुत डिफेंस इक्विपमेंट को इंपोर्ट करते हैं। तो ये बहुत सारी जर्मन कंपनीज को एक अपॉर्चुनिटी देता है कि वो इंडिया को डिफेंस इक्विपमेंट सेल कर सकें। तो जो इंडिया एंड जर्मनी का डिफेंस कोऑपरेशन का सेक्टर है उसे स्केल अप करा जा सकता है। इस डिफेंस कोऑपरेशन में क्या-क्या चीज़ों पे फोकस किया जा सकता है? टेक्नोलॉजी ट्रांसफर पे फोकस किया जा सकता है, research and development hubs develop करने में फोकस किया जा सकता है, इंफ्रास्ट्रक्चर को क्रिएट करने में फोकस किया जा सकता है एंड साइंटिफिक कोऑपरेशन पे फोकस किया जा सकता है। सिमिलरली क्योंकि इंडिया का सबसे यंग ह्यूमन कैपिटल है ग्लोब में, वर्ल्ड में, तो उसके हायर एजुकेशन में जर्मनी इन्वेस्टमेंट कर सकता है एंड स्किल डेवलपमेंट में जर्मनी हेल्प कर सकता है इंडिया की, इंडिया के जो ह्यूमन कैपिटल है उसे स्किल डेवलप, उनकी स्किल डेवलप करने को फास्ट ट्रैक कर सकता है जर्मनी।
जियोपॉलिटिकल लेवल पे भी इंडिया एंड जर्मनी के काफ़ी इंपॉर्टेंट रिलेशनशिप हैं। India and Germany G four nation का पार्ट है जो पुश कर रहा है रिफॉर्म्स को in United Nation Security Council. And ये जो जी फोर कंट्रीज हैं ये एक दूसरे की परमानेंट सीट के जो कैंडिडेचर है वो सपोर्ट करते हैं। जी फोर में क्या क्या कंट्रीज आती हैं? एक इंडिया है, एक जर्मनी है, जापान है एंड ब्राजील है। तो काफ़ी फ्यूचर स्कोप है ऑफ रिलेशनशिप है between India and Germany. I hope ये लेक्चर आपके लिए यूजफुल था। या इसमें हमने जर्मनी का जो इलेक्शन है उसके रिजल्ट को डिस्कस किया, जर्मनी में क्या electoral system है उसको डिस्कस किया, क्या फ्यूचर स्कोप है रिलेशनशिप का बिटवीन द न्यू चांसलर जो आने वाले हैं एंड इंडिया, वो हमने डिस्कस किया। तो I hope it was useful and आपसे अब अगले लेक्चर में मुलाकात होगी। Thank you.